नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ इंद्रमोहन। लोकसभा चुनाव के सातवें चरण या यूं कहें कि आखिरी चरण का प्रचार अब थमने वाला है, लेकिन इसके पहले ही Congress ने एक शिगूफा छोड़ दिया है। Congress की तरफ से गुलाम नबी आज़ाद का ये कहना है कि वो केंद्र की सरकार बनाने के लिए Karnataka Module का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Karnataka Module से मतलब यह है कि अगर सरकार किसी भी पार्टी को इस चुनाव में पूर्ण मेजोरिटी नहीं मिलती है तो दो या तीन पार्टियों की सरकार अगर बन रही होती है तो Congress उसमें प्रधानमंत्री पद के लिए अरंगा नहीं लगाने वाला है। Congress किसी भी पार्टी को समर्थन देकर सरकार बना सकती है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है, इससे दो बातें निकलकर सामने आ रही है कि क्या Congress पार्टी यह मानने लगी है कि वह सरकार बनाने के तरफ आगे नहीं बढ़ रही है, या उन्हें इस बात का डर है कि अगर किसी भी कीमत पर मोदी प्रधानमंत्री पद की तरफ आगे बढ़ते हैं तो उन्हें रोकने के लिए Karnataka Module का इस्तेमाल किया जाए। कर्नाटक में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी, लेकिन पूर्ण मेजोरिटी उसके पास नहीं थी, जिस, जिसके बाद एचडी कुमारस्वामी को वहां पर मुख्यमंत्री बनाया गया और Congress ने उसे सपोर्ट किया। ठीक इसी मॉडल की तरफ केंद्र में भी Rahul Gandhi तैयारी कर रहे हैं। Sonia Gandhi खुद बड़े-बड़े नेताओं को फोन घुमा रही हैं, UPA के नेताओं को फोन करके कह रही हैं कि वो 22, 23 और 24 को दिल्ली में उपलब्ध रहें। वहीं दूसरी ओर KCR भी तीसरे मोर्चे के गठन को लेकर बातचीत कई नेताओं के साथ कर रहे हैं। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि जब चुनाव नतीजे आएंगे तो उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सत्ता की तरफ आगे बढ़ेंगे या Congress Karnataka Module का इस्तेमाल करके सत्ता की तरफ आगे बढ़ेगी, या Rahul Gandhi खुद Congress पार्टी अपनी बदौलत प्रधानमंत्री पद की दावेदारी पेश करेगी, या तीसरा मोर्चा KCR का मोर्चा प्रधानमंत्री हाउस की तरफ आगे बढ़ेगा। देखना दिलचस्प होगा जब 23 मई को नतीजे आएंगे। लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि गुलाम नबी आज़ाद या यूं कहें कि Congress ने यह मान लिया है कि अगर केंद्र में सरकार बनने में कोई भी दिक्कत होती है तो वह Karnataka Module का इस्तेमाल करके प्रधानमंत्री पद किसी और पार्टी के नेता को दे सकती है और Congress उस पार्टी को सपोर्ट करके नरेंद्र मोदी को रोकने के लिए, केंद्र में बीजेपी की सरकार को रोकने के लिए वह इस मॉडल का इस्तेमाल करके सरकार बना सकती है। लगातार हमारी नज़र बनी हुई है। 23 तारीख को सबसे पहले और सबसे तेज बिहार के नतीजे दिखाएंगे हम। आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और खबरों को डिटेल से पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।